राधे राधे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए बेहद आवश्यक और महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आपके सपने में सोना चांदी चोरी हो गया है तो इसका मतलब क्या होगा। अगर आपके सपने में सोना और चांदी चोरी हुआ है या कोई भी जवाहरात चोरी हुआ है तो क्या आने वाले वक्त में आपके जीवन में कोई बड़ा बदलाव होने वाला है? इस सपने का क्या आपके जीवन में कोई प्रभाव पड़ेगा? अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। परंतु उससे पहले क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में अपना नाम आपको कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आपको पता होगा कि हर एक सपने का कोई ना कोई अर्थ होता है। अगर आपने सपने में कुछ भी देखा है तो उसका कोई ना कोई मतलब, कोई ना कोई अर्थ अवश्य होगा। उसका अर्थ कभी आपके लिए फायदेमंद तो कभी आपके लिए नुकसानदेह साबित हो जाता है। कभी-कभी लोग सपने में कुछ अच्छा देख लेते हैं और उस कारण से लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, परंतु कभी-कभी स्वप्न बहुत ज़्यादा बुरा हो जाता है जो कि आपके मानसिक शांति को भंग कर देता है और इस स्वप्न के कारण आपको आने वाले वक्त में परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होता है। दोस्तों, मान लीजिए आपके सपने में सोना और चांदी चोरी हो गया, तो इस सपने का अर्थ आपके लिए आने वाले वक्त में अच्छा बिल्कुल भी नहीं होगा। यह स्वप्न आपके लिए अशुभ ही रहेगा, शुभ बिल्कुल भी नहीं होगा। हो सकता है तो आने वाले वक्त में आपको कोई बड़ी परेशानी हो सकती है। आर्थिक रूप से आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप कोई कारोबारी हैं, आपका खुद का कोई कारोबार है, तो कारोबार के क्षेत्र में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आपका कारोबार डूब सकता है और आपके कामकाज के क्षेत्र में आपको नुकसान का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। तो इन बातों पर आपको ध्यान देना होगा। आप में से जो भी लोग नौकरी करते हैं या आप नौकरी करने वाले हैं, तो आने वाले वक्त में आपके नौकरी के क्षेत्र में भी आपको समस्या का सामना करना होगा। आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस के द्वारा, सीनियर के द्वारा आपको परेशान बहुत ज़्यादा किया जाएगा। मानसिक रूप से आप ज़्यादा खुश नहीं होंगे और मानसिक रूप से आपको तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। आप में से जो भी लोग विद्यार्थी हैं तो विद्यार्थियों को उनके पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में परेशानी का सामना करना होगा। पढ़ाई लिखाई में उनका मन ज़्यादा नहीं लगेगा और उनकी जो एकाग्रता होगी वो कहीं ना कहीं भंग हो जाएगी और पढ़ाई के क्षेत्र में वो अपने परिणाम से संतुष्ट ज़्यादा नहीं होंगे। तो इन बातों पर भी आपको ध्यान देना होगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये सारी बातें आपके माइंड में क्लियरली आ गई होगी। अगर आपके माइंड में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है, वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।